एक बार की बात है, एक गांव में गधा रहता था। वह बहुत आलसी और चालाक था। उसे काम करने में बिल्कुल मन नहीं लगता था। एक दिन उसने सोचा कि अगर मैं बीमार होने का नाटक करूंगा तो मुझे काम नहीं करना पड़ेगा। गधा खेत में जाकर लेट गया और जोर जोर से कराहने लगा। उसका मालिक आया और देखा कि गधा जमीन पर लेटा हुआ है। उसने पूछा, क्या हुआ गधे, तू ठीक तो है? गधे ने उदास आवाज में कहा, मालिक, मेरी तबीयत बहुत खराब है। मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अब और काम नहीं कर पाऊंगा। मालिक ने सोचा कि अगर गधा बीमार है तो उसे आराम करना चाहिए। उसने गधे को आराम करने के लिए छोड़ दिया और खुद ही खेत में काम करने लगा। अगले दिन गधा फिर से वैसे ही कराहने लगा। मालिक ने देखा और फिर से उसे आराम करने दिया। ऐसा कई दिनों तक चलता रहा। एक दिन गांव में एक वैद्य आया। मालिक ने सोचा कि क्यों न गधे को वैद्य से दिखाया जाए। वैद्य ने गधे को देखा और उसकी चालाकी समझ गया। उसने मालिक से कहा, इस गधे को एक खास जड़ी बूटी खिलानी होगी। वह जड़ी बूटी बहुत कड़वी है, लेकिन इससे इसकी तबीयत तुरंत ठीक हो जाएगी। मालिक ने वैद्य की बात मानी और गधे को जड़ी बूटी खिलाई। गधा जड़ी बूटी की कड़वाहट से परेशान हो गया और भागकर खेत में काम करने लगा। तब मालिक ने कहा, अब समझ में आया कि यह गधा बीमार नहीं था, बस काम से बचने के लिए नाटक कर रहा था। कहानी की सीख, आलसी और चालाकी करने से बचना चाहिए, क्योंकि अंत में सच्चाई सबके सामने आ ही जाती है। काम से बचने की कोशिश करने के बजाय मेहनत से काम करना चाहिए।